हेलो एवरीवन, जय हिंद सभी को प्यारे बच्चों। तो आप लोगों ने क्लासिफिकेशन की क्लास तो देख ली होगी, I hope कि सभी को नंबर्स के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी। पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स के बारे में पढ़ाया था, उसमें रियल नंबर्स, इमेजिनरी नंबर और कॉम्प्लेक्स के बारे में थोड़ा सा बताया था, क्योंकि वो एक सिलेबस का पार्ट नहीं है, बट जानना जरूरी है। वो बताने के बाद मैंने और कितने प्रकार के नंबर होते हैं, कैसे कैसे हम उनको सीख सकते हैं, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई थी। और जैसा कि मैंने देखा कमेंट्स भी बहुत सारे आए, कमेंट अच्छे भी आए। चलिए शुरुआत करते हैं आज operations on numbers. अभी तक आपने ये सीखा कि नंबर्स कितने प्रकार के होते हैं। आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि नंबर्स के और टाइप्स में ऑपरेशंस, ऑपरेशन का मतलब संक्रियाएं, संक्रियाएं कैसे करते हैं। कभी आपसे पूछ लेता है कि एक क्वेश्चन दे दिया, बोलता है इकाई अंक ज्ञात करें। कभी कह देगा कि नंबर ऑफ जीरोस, लास्ट में जीरो कितने होते हैं, डिविजिबिलिटी के बेसिस पर। तो इन्हीं तीन टॉपिक्स की जानकारी आज मैं लेकर आऊं आप लोगों के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना समय गवाए, ठीक है। डिविजिबिलिटी सीखेंगे हम, यूनिट डिजिट और नंबर ऑफ जीरोस के बारे में सीखेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको कुछ चीजें यहां पर थोड़ा लिखना चाहूंगा, फॉर्मूले ही है जो जरूरी होते हैं, ठीक है। सुनिए, सबसे पहला इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखूंगा तो ध्यान से समझिएगा। Sum of first n natural numbers, sum of first n natural numbers, यानी कि बात की जा रही है यहां पर प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, यानी कि एक प्राकृतिक संख्या क्या होती है, नेचुरल नंबर बताया पिछली क्लास में, प्राकृतिक संख्या एक से शुरुआत होती है। अब चूंकि यहां पर प्रथम लगा हुआ है, प्रथम लगा हुआ है यानी कि एक से शुरुआत होगी। किससे शुरुआत होगी? एक से, यानी कि एक प्लस दो, अब योग लिखा है तो जोड़ते हुए जा रहा हूं, प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच dot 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 dot, कहां तक? एन तक। कहां तक बच्चों? एन तक। इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one by two, n into n plus one by two, ठीक। इसी में दूसरा फॉर्मूला होता है प्रथम, इंग्लिश में लिखता हूं सबसे पहले, sum of square of, square of first n natural numbers, sum of square of first n natural numbers, यानी कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के संख्याओं के वर्गों का योग। यहां पर क्या लिखा है? वर्ग, वर्गों का योग। मतलब, मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि one square plus two square plus three square. अब ये वर्ग चल रहे हैं, क्योंकि प्रथम लिखा है तो एक से शुरुआत कर रहा हूं, एन प्राकृतिक है तो एन तक जाएंगे, और वो भी यहां पर क्या लिखा है? वर्गों का योग, यानी कि सभी संख्याओं के वर्ग कर दो फिर उनका योग कर दो। प्लस चार का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर और dot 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 कहां तक? एन स्क्वायर तक। और ये होता है, ये होता है n by six into n plus one into two n plus one. ठीक है, एन क्या होगा? आखिरी संख्या हमारी एन कहलाएगी। कौन सी संख्या बच्चों? आखिरी संख्या हमारी एन कहलाएगी। ठीक है, उसके बाद तीसरा, एक तीसरा फॉर्मूला और है, सिंपल है, अभी शुरुआत कर रहे हैं इसलिए धीरे धीरे आराम से समझा रहा हूं। तीसरा फॉर्मूला है सम ऑफ क्यूब ऑफ, अब यहां घनों का योग, cube of first n natural numbers, first n natural numbers. जैसे यहां पे लिखता हूं हिंदी में, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं, संख्याओं के घनों का योग, घनों का योग। अब यहां घन की बात आ गई है तो one cube, two cube, three cube, four cube, five cube, six cube और कहां तक जाना है बच्चों? एन के क्यूब तक जाना है। ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one by two. आप ध्यान से देखिए, ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला सेम है, इसमें, इसमें सिर्फ एक फर्क है और वो ये है कि इसमें वर्ग आता है। बहुत बार एक कंफ्यूजन बच्चों के दिमाग में जो खड़ा होता है वो ये होता है, सर यहां पर घन है तो फॉर्मूला याद नहीं करते, वो सोचते हैं पहले वाला ही तीसरा है, घन है तो घन कर देते हैं, यानी कि क्यूब कर देते हैं, यही गड़बड़ हो जाती है। यहां पर क्या करेंगे आप? स्क्वायर करेंगे, ध्यान रखिएगा क्या करेंगे? स्क्वायर करेंगे। यहां पर सब क्यूब भले ही चल रहा है बट इसका आंसर निकालने के लिए आपको क्या करना होगा? n into n plus one by two का स्क्वायर। क्या ये बात क्लियर हो गई सभी को यहां तक? I hope कि हो गई होगी, हालांकि कोई दिक्कत नहीं आएगी, समझा देंगे। ठीक है, अब मैं आता हूं सवालों पर और शुरुआत कर रहा हूं हमारे पहले टॉपिक की। ये तीन फॉर्मूले जरूरी थे इसलिए बताया। और पहला टॉपिक है हमारा यूनिट डिजिट।
यूनिट डिजिट जिसको हम बोलते हैं इकाई अंक। क्या कहते हैं? इकाई अंक। अब देखो, इस संसार में कोई भी संख्या आप लिखोगे, हम लोगों को संख्या पढ़ना सिखाया गया था। इंग्लिश वालों को बोलते थे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, ten crore, इस तरीके से बताया गया। और हिंदी वालों क्या कहते हैं? इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, ऐसे सिखाया गया। तो जब भी किसी संख्या को हम लिखते हैं तो सबसे पहला अंक जो आता है वो इकाई अंक आता है। जैसे आप पढ़ोगे, मैंने लिखा ये, तो ये संख्या जो है आखिरी, आखिरी अंक जो होता है हम उसको इकाई पढ़ते हैं। जब भी पढ़ते हैं इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, ऐसे करके पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं बताओ, हाँ या ना? इसी तरीके से पढ़ते हैं वन, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड। हिंदी वाले बोलते हैं इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, इसी तरीके से चलता है कि नहीं चलता? बोलो हाँ या ना? सही बात है, ठीक है। अब सुनिएगा ध्यान से बात को, मेरी बहुत प्यारी और बहुत ही सिंपल सी बात है। पढ़ाने को आप कुछ भी पढ़ते रहिए, और जो बच्चे लगातार मुझसे पढ़ रहे हैं उनको यह बात पता है कि मैं कॉन्सेप्ट फोकस्ड हूं, क्वेश्चन फोकस्ड नहीं हूं। और वही बनाना सिखाता भी हूं कि आप बने तो कॉन्सेप्ट फोकस बने। आप ये मत सोचा करो, एक बड़ा बेहुदा सवाल मेरे सामने कई, मेरे पूरे कैरियर में कई बार खड़ा हुआ, क्या सर ऐसे ही सवाल आएंगे एग्जाम में? अरे बेटा तुम सवाल क्यों देख रहे हो, कॉन्सेप्ट देखो ना बच्चे। आप जब कॉन्सेप्ट पकड़ते हो तो सवाल दुनिया के किसी भी कोने से आएगा, आप कर ले जाओगे। लेकिन अगर आपने यहां पर यह सवाल सीख लिया और आपने कॉन्सेप्ट नहीं सीखा तो उस सवाल के अलावा दूसरा सवाल नहीं हिला पाओगे, उसी जैसा दूसरा हिला दोगे, बस इतना ही कर पाओगे। तो कॉन्सेप्ट फोकस बनेंगे, ठीक है। जैसे एक एक करके हम सीढ़ियां चढ़ेंगे धीरे धीरे करके। मैंने कहा 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27, ठीक है, और गुणा 27, ठीक, चलो 5 बार लिख दिया। और मैं आपसे पूछता हूं, वैसे यहां से शुरुआत नहीं, और थोड़ा बेसिक पे जाते हैं, ठीक है, और थोड़ा बेसिक पे जाते हैं। मैंने कहा 4 9 3 5 प्लस 4 3 2 प्लस 5 4 3 2 1 प्लस 5 3 2 0 प्लस 6 7 8 9। मैं पूछता हूं इसके इकाई का अंक क्या होगा, इसके इकाई का अंक क्या होगा? तो आप क्या बोलोगे कि सर एक काम करते हैं, सबको जोड़ लेते हैं, सबको जोड़ लेते हैं। तो सबसे ज्यादा संख्या इसमें है तो 5 4 3 2 1, उसके बाद कम संख्या किसमें, इसमें है तो 4 9 3 5, फिर उसके बाद ये भी है सर 5 3 2 0 और 6 7 8 9, है ना, और क्या बचा 432 बचा, ठीक है जी। अब आपने इसको जोड़ना शुरू कर दिया।
और जोड़ने के बाद आप बोलेंगे कि इकाई का अंक ये आएगा, क्या आएगा, नौ दो ग्यारह, पांच सोलह और एक सत्रह, तो ये आ गया सत्रह, ये आ गया इकाई का अंक। आपने ध्यान से देखा, क्या आपने नोटिस किया कि मैंने इनका तो इस्तेमाल किया ही नहीं था, मैंने सिर्फ यही संख्याएं ले ली। और ये संख्या क्या है, आप ध्यान से देखो, ये इकाई वाली संख्या है एक, यहां पर पांच इकाई की संख्या है कि नहीं है, यहां पर जीरो इकाई की संख्या है कि नहीं, नौ इकाई की संख्या है कि नहीं है, दो इकाई की संख्या है कि नहीं। तो हम ये काम क्यों करें, हम सीधा ये ना करें कि हम इनके इकाई के अंक ही पकड़ लें, पांच दो एक जीरो और नौ, नौ और जीरो नौ ही बचा, नौ एक दस, दो बारह और पांच सत्रह, सत्रह में कितना आ गया बेटा, यूनिट प्लेस पर सात आ गया, इकाई का अंक क्या हो गया, सात हो गया। बात समझ में आ रही है? तो अब यहां से कॉन्सेप्ट क्या है, हम बड़ा चिल्लाते रहते हैं कॉन्सेप्ट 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 क्या है कि इकाई का अंक निकालेंगे जब भी, तो जो संक्रियाएं हैं, जो ऑपरेशंस हैं, वो सिर्फ इकाई के अंक के साथ करेंगे, बाकी नंबर पर ध्यान हमारा कभी भी नहीं जाएगा, बाकी संख्याओं पे ध्यान हमारा कभी भी नहीं जाएगा। चाहे भले ही इसमें बीच में प्लस ना हो, यहां पर माइनस हो जाए तो माइनस करते हुए चलेंगे। कैसे, पांच दो सात, सात माइनस एक छह, छह में जीरो जुड़ा, तो चाहे वो प्लस कर रहा हो, चाहे गुणा कर रहा हो, चाहे भाग कर रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, पहली बात तो भाग की बात नहीं आती इसमें, हकीकत बता दूं, भाग की बात नहीं आती। तीन क्रियाओं की बात आती है, प्लस की, माइनस की और गुणा की। तो जैसा बीच में चिन्ह लगा है, जैसा भी बीच में चिन्ह लगा है, जैसे पांच के बाद प्लस लगा है, फिर दो लिया हमने, फिर यहां माइनस लगा है, फिर यहां एक लिया, फिर प्लस लिया, जीरो प्लस नौ, ऐसे करके हम हल करते रहेंगे। क्या ये बात क्लियर हुई सभी को मेरी, बताइए हाँ या ना? ठीक, अब इसी में अगले पायदान की तरफ हम आगे बढ़ते हैं और समझाते हैं कि कैसे कैसे आगे चीजें बढ़ती हैं, सवाल कैसे बनते हैं। सवाल पर अभी हम पहुंचे नहीं हैं, ये तो सिर्फ ओवरव्यू है, शुरुआत कर दी हमने, ये तो सिर्फ शुरुआत कर दी। अब आगे बढ़ाते हैं, देखो ध्यान से सुनना। जैसे मैंने कहा सत्ताईस गुणा सत्ताईस गुणा सत्ताईस गुणा सत्ताईस, और एक बार और ले लो, चाहे आप दो बार और ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है जी। ये ले लिया मैंने सत्ताईस, कितने बार गुणा हो रहा है, एक दो तीन चार पांच छह। तो अब आपका काम क्या है, गुणा करना है, ठीक है, गुणा करिए। सात, यहां बीच में गुणा है, फिर सात, फिर गुणा है सात, फिर गुणा है सात, फिर गुणा है सात, फिर गुणा है सात। अब गुणा करिए, सत्ते सत्ते उनचास, फोर्टी नाइन का नाइन आया, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तीन आया, तीन का सात में गुणा किया इक्कीस का एक आया, एक का सात में गुणा किया सात आया, और सात का सात में गुणा किया उनचास आया, यानी कि इकाई के स्थान पर हमारे क्या आ गया, नौ आ गया। गुणा करने के बाद इकाई के स्थान पर कितना आ गया, नौ आ गया। सही है, सिंपल है, क्या गड़बड़ है उसमें, कोई गलती है ही नहीं।
कुछ गलत है ही नहीं, आप बताओ, ठीक है ना, सही है, हाँ बिल्कुल प्रॉपर सही है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ऐसे सवाल पूछे जाते थे कहीं 2007-8 में, आज से 17, 18, 19, 20 साल पहले की बात कर रहा हूं मैं। 20 साल में कितना ही परिवर्तन हो गया, लेकिन हम जब चढ़ेंगे तो भैया वहीं से चढ़ना पड़ेगा धीरे धीरे, एकदम तो नहीं चढ़ा सकते। अगर मैं इसी सवाल को 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27, इसी सवाल को मैं लिख दूं कि 27 की घात 6, अब मुझे बताओ इकाई का अंक क्या होगा, अब मुझे बताओ इकाई का अंक क्या होगा, तो आप बड़े आसानी से कह दोगे अरे गुरुजी बड़ा सिंपल है, इसमें आपने क्या ही बड़ा तीर मार दिया। मैं इसको फिर दोबारा खोल के लिख दूंगा 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27, हो गया। कितने बार हो गए? 5 बार, एक बार और लिख लो 27, ठीक। अब मैं कर दूंगा ऐसे, हाँ बिल्कुल कर देगा बेटा, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन तुम्हें क्या लगता है एग्जामिनर ऐसा बेवकूफ दिख रहा है क्या तुमको कि ऐसा सवाल दे देगा जिसको तुम खोल के लिख लो आराम से बढ़िया और सॉल्व कर लो? वो क्या करेगा, वो तुरंत ये कहेगा अच्छा 6 तो लिख दिया, चलो आ जाओ इधर लाइन पर, अब आप 27 की पावर 112, अब मुसीबत में फंस गए, अब टेंशन हो गई गुरुजी, अब क्या करें। इसका मतलब ये हो गया कि 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27 गुणा 27, कितने बार लिखना है ऐसा? 112 बार लिखना है। भाई अगर कहीं पर ए स्क्वायर लिखा होता है इसका मतलब ए का 2 बार गुणा हो रहा है, ए क्यूब लिखा होता है इसका मतलब ए का 3 बार गुणा हो रहा है, है ना, और ए की पावर 4 लिखा होता है इसका मतलब ए का 4 बार गुणा हो रहा है, है? ए की पावर 5 लिखोगे 5 बार गुणा हो रहा है। और यहीं अगर मैं ये लिख दूं कि ए की घात 112, इसका मतलब ए का 112 बार गुणा होगा। बोलो हाँ या ना, हाँ या ना, सही बोला। तो एग्जामिनर पागल तो नहीं है, बहुत दिमाग है उसके अंदर। 112 मतलब 112 बार गुणा करो। अब कौन 7 का 112 बार गुणा करेगा? करेगा? नहीं करेगा। और जब नहीं करेगा तो क्या करेगा फिर? कुछ ना कुछ तो तरीका रहा होगा, कोई ना कोई ट्रिक तो बनी होगी। और ट्रिक बनती किससे है? बेसिक से। ट्रिक किससे बनती है? बेसिक से बनती है। वो बेसिक मैं आपको सिखाऊंगा। चलिए इसको भी हटाते 112 पर आते हैं। 112 वाला आप ही सॉल्व करेंगे, मैं नहीं करूंगा, आप बेफिक्र रहिए। आपका बस एक चीज यहां पे लिख देता हूं कि 27 की पावर जब आपने 6 की थी तो उसका यूनिट डिजिट जो है बेटा, यूनिट डिजिट जो है वो आपका 9 आया था, ठीक है। ये प्रूफ करना है मुझे। अगर मैं इसको प्रूफ कर दूंगा तो मैं बड़े से बड़ा सवाल तुम्हारा सॉल्व कर दूंगा, ठीक।
एकदम जादू की तरह लेकर चलो, जल्दबाजी मत करो, आराम से सीखो। देखो जल्दबाजी वही करते हैं। एक बात याद रखना, जीवन में एक्सीडेंट जितने भी होते हैं खतरनाक वाले, तुमने देखा कि एकदम मर गया या टूट गया है बुरी तरीके से, किसके होते हैं? जो बहुत एक्सीलेंट परफेक्ट ड्राइविंग समझते हैं अपने आप को, परफेक्ट कि हमें तो हम कहीं भी चला देंगे और खींचे पड़े हैं। और जो नए नए सीखते हैं, जो नए नए सीखते हैं उनकी गाड़ी कभी भी एक्सीडेंट नहीं होता है, सिर्फ खरोंच आती है, गाड़ी खुरच गई, क्योंकि वो खुद को सेफ पॉइंट पर लेकर चलते हैं हमेशा। कोई गाड़ी तेज चल रही है तो उन्हें पूरा साइड दे दिया, भैया तू निकल जा, अपनी गाड़ी को बिल्कुल साइड कर लिया कि सब निकल जाओ, मैं आराम से चलूंगा। सेफ लाइन में जो सबसे लेफ्ट में होती है, ओवरटेक करते ही नहीं किसी को, कहते आप निकल जाओ, मैं तो अभी सीख रहा हूं, आप निकल जाओ। और वो इस जोश में चलते हैं कि अरे मेरे को तो आती है, ये कट मारा वो कट मारा, और इधर ही बीच में जरा सा टच हो गई गाड़ी, पटाख से कूद गई, तीन तीन चार चार बार उछाल मार रही है। क्या हुआ, पता चला कि 200 की स्पीड पे चल रहे थे। और जो सीख रहा है वो चल रहा है अपनी 60 की स्पीड पे और सबको साइड दे रहा है कि आप निकल जाओ, आपको जल्दी, मैं लेट पहुंच जाऊंगा, या तो मैं लेट पहुंचूंगा या मैं घर से जल्दी निकलूंगा। तो गलतियां सिर्फ उनसे होती है जो अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंट समझते हैं। आप कॉन्फिडेंस में आइए, ओवर कॉन्फिडेंस में मत आइए। तो आप सीख रहे हैं तो आपको समय लगेगा, धीरे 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 ग्रेजुअल। अब जिसको ये चीजें आती होंगी उनके लिए तो कहेगा अरे क्या जादू है, ये कोई जादू है। भैया तुम्हारे लिए नहीं है, तुम सीख चुके हो तो काहे बैठे हो मेरी क्लास में, मत बैठो, अपना समय मत बर्बाद करो। आता है तुरंत क्लास लीव करो, जाके प्रैक्टिस करो, तुरंत क्लास लीव करिए और जाकर प्रैक्टिस करिए, और कुछ मत करिए, ठीक है ना। हाँ चलिए, तो यहां पर मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा देता हूं, इतने से में कॉन्सेप्ट हमारा खत्म हो जाएगा और कुछ नहीं। यहां पर हम कॉन्सेप्ट लिख देते हैं और एक ही कॉन्सेप्ट पर बेटा पूरा यूनिट डिजिट खत्म। देखो मैं कोई नंबर लिख रहा हूं और उसकी क्या लगा रहा हूं, कोई पावर लगा रहा हूं, ठीक है। मैं नंबर लिख रहा हूं और उसकी क्या कर रहा हूं, कोई पावर लगा रहा हूं। अब मेरा काम है कि मैं पावर को डिवाइड करूं फोर से, पावर को डिवाइड करूं किससे, फोर से। और फोर से डिवाइड करने के बाद मेरा रिमाइंडर, रिमाइंडर समझते, शेषफल, मेरा रिमाइंडर शेषफल क्या आएगा, क्या क्या आ सकता है। आप जब किसी संख्या को, कोई भी नंबर है, कोई भी पावर है, मैं कह रहा हूं कोई भी पावर है, पावर भी एक नंबर ही तो है, कोई भी नंबर है, उस नंबर को मान लो कुछ भी है, मैं कह रहा हूं एक्स है, उसको अगर चार से भाग करोगे, चार से अगर भाग करोगे तो नीचे आने वाली जो संख्या होगी, शेष क्या मतलब क्या होता है, अगर मान लो यहां पांच बच गया तो चार एक कम चार और कट जाएगा, फिर आएगा एक, फिर शेष एक बचेगा। शेष का मतलब ये होता है कि जो रिमाइंडर आएगा अब वो चार से छोटा ही आएगा।
चार से क्या आएगा? छोटा ही आएगा, चार से बड़ा तो नहीं आ सकता, सवाल नहीं बनता। रिमाइंडर जो आएगा वो चार से क्या आएगा? छोटा आएगा, चार से बड़ा नहीं आ सकता, क्योंकि अगर वो बड़ा हुआ तो वो चार से भाग हो जाएगा एक बार और, अगर वो बड़ा हुआ तो चार से भाग हो जाएगा, यानी कि यहां पर जो भी रिमाइंडर आएगा मेरे बच्चों वो क्या आएगा? वो चार से छोटा होगा। क्या क्या हो सकता है? चार से छोटा एक होता है, दो होता है, तीन होता है और जीरो होता है। चार से छोटा भाई एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है या जीरो हो सकता है, या तो पूरा शेष पूरा कट गया, कुछ बचा ही नहीं सर, पूरा कट गया है सर, कुछ भी नहीं बचा है। तो या तो रिमाइंडर एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा या जीरो आएगा। ठीक, यदि रिमाइंडर एक आए तो इस नंबर की कोई यूनिट डिजिट होगी, उस यूनिट डिजिट की पावर कर देना एक। अगर रिमाइंडर दो आए तो यूनिट डिजिट की पावर कर देना दो, अगर तीन आए तो यूनिट डिजिट की पावर कर देना तीन, और जीरो आए तो यूनिट डिजिट की पावर कर देना चार। जीरो में जीरो मत करना बस, ठीक, जीरो में जीरो मत करना। ये साइक्लिसिटी है, साइक्लिसिटी अभी समझाते हैं आपको, बेफिक्र रहिए, टेंशन मत लीजिए, अपना काम है पूरा ज्ञान देना। मैं ये सोच के नहीं आता हूं कि इतना सोच के आया हूं पूरा पढ़ा दूंगा ना, कम पढ़ाऊंगा, ज्यादा नहीं पढ़ा पाया कोई बात नहीं, जितना पढ़ाऊंगा उतना सॉलिड पढ़ा के जाऊंगा कि उसको आगे कहीं और पढ़ने की जरूरत ना पड़े। ठीक, आ जाओ इस पे खेलते हैं थोड़ा सा। ये हमारा कॉन्सेप्ट आ गया, ठीक है। ये हमारा सत्ताईस है, सत्ताईस की पावर छह है, जिसकी यूनिट नौ आनी चाहिए। ठीक है, करते हैं कैसे। पहले तो पावर को चार से डिवाइड करेंगे। जब आप चार से डिवाइड करोगे, चार एकम चार, भाई आप डिवाइड करोगे छह को चार से, चार एकम चार, रिमाइंडर कितना बचेगा दो, यानी कि रिमाइंडर आ गया हमारे पास दो। रिमाइंडर जब दो आता है प्यारे बच्चों तो हम क्या करते हैं, जो भी यूनिट डिजिट है उसका स्क्वायर करेंगे। यूनिट डिजिट कितनी है यहाँ पर सात, तो सात का क्या करेंगे स्क्वायर, और सत्ते सत्ते कितना होता है उनचास, उनचास में यूनिट डिजिट कितनी आ गई नौ। देख रहे हो, आराम से हो गया, आराम से हो गया। एक हमारे पास और बड़ा सवाल आया था क्या, सत्ताईस की पावर एक सौ बारह, तो एक सौ बारह को जब मैं किससे डिवाइड करूंगा चार से, पूरी तरीके से कट जाएगा ये एक सौ बारह पूरी तरीके से कट जाएगा और रिमाइंडर देगा जीरो। और रिमाइंडर अगर जीरो दिया है तो मैं यूनिट डिजिट की पावर कितनी करूंगा चार करूंगा। ध्यान रखिएगा, यूनिट डिजिट की पावर कितना करूंगा चार। तो सात इंटू सात इंटू सात इंटू सात, ये आसान है। उनचास का नौ, उनचास का नौ, नौ निम इक्यासी, इक्यासी का एक, इक्यासी का कितना? एक। तो आ गई यूनिट डिजिट कितनी? एक। अब एग्जामिनर पावर चाहे जैसी दे दे, तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी कोई जरूरत नहीं है। चलो एक क्वेश्चन मैं देता हूं आपको, आप जरा करके बताएं। 132 की पावर 25 दे दिया मैंने, चलिए बताइए यूनिट प्लेस पर क्या आएगा। एक सवाल और देता हूं मैं, अभी मैं धीरे धीरे करके सवालों को बढ़ाऊंगा, आप चिंता मत करिए, परेशान मत होइएगा, ठीक है, बिल्कुल भी चिंता मत करना। <clears throat> बताइए क्या होगा यूनिट डिजिट। एक और दे दूं, चलो 1932 की पावर 2020 गुणा 606 की पावर 100 और एक सौ बानवे की पावर 32। जरा बताइए यूनिट प्लेस पर क्या होगा, जल्दी से। टाइम देखो, क्लास रिकॉर्डेड है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप इंगेज नहीं होंगे, ठीक है। क्लास रिकॉर्डेड है तो ये मत सोचिएगा कि इंगेजमेंट नहीं है हमारा, तो ये गलती मत करिए, ठीक है। फटाफट बताइए क्या होगा, <clears throat> करो ट्राई करो, फटाफट निकालो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो बता दिया जाए। अब स्मार्ट वे, ठीक है, बहुत ज्यादा फास्ट नहीं चलना है, स्मार्ट चलना है, ध्यान से सुनना। इसको 4 से डिवाइड करेंगे, 24 जाएगा, रिमाइंडर 1 बचेगा, और 2 की पावर 1 का मतलब हो गया 2, इसका तो आंसर 2 हो गया, खत्म। लास्ट के 2 डिजिट डिवाइड करो, पूरे पूरे मत करो। क्यों नहीं करो? क्योंकि 4 की डिविजिबिलिटी अगर चेक करनी होती, विभाज्यता अगर हमें 4 की चेक करनी होती है तो हम सिर्फ अंत के 2 अंक ही चेक करते हैं। तो भैया 20 को 4 से डिवाइड किया, पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, रिमाइंडर 0, रिमाइंडर 0 यानी कि 2 की पावर 4, 4 से पूरी तरह विभाजित 25 चौके 100, रिमाइंडर 0 यानी कि 6 की पावर 4। इसको 4 से डिवाइड करो, रिमाइंडर 0 यानी कि 2 की पावर 4। 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 16, 6, और यहां पर भी 6, दोनों सेम है। और 6 की घात 4 यहां पर भी आएगा 6। क्यों आएगा 6? कारण बताता हूं, देखो ध्यान से सुनना। 0 1 5 और 6, इनकी पावर कुछ भी कर लो आप, इनकी पावर कुछ भी कर लो, अंत में इकाई के स्थान पर ये हमेशा यही वापस आ जाते हैं। 0 का करो 5 तब भी 0 ही आएगा, 1 का करो 5 तब भी यही आएगा, 5 की 5 कर लो, 4 कर लो, 3 कर लो, क्योंकि आप जब टेबल पढ़ते हो, ध्यान से देखो, टेबल पढ़ते हो तो 0 में तो 0 ही आता है। 5 का देखो, 5 एकम 5 है ना, 5 का एक बार मल्टीप्लाई हुआ, 5 का दो बार मल्टीप्लाई हुआ तो 25, पांच का तीन बार मल्टीप्लाई होगा तो 125, तब भी लास्ट में क्या आएगा, पांच ही आएगा। तो मेरे याद रखें हमेशा क्या कि कहीं पर भी अगर आपको जीरो, एक, पांच और छह दिखाई देते हैं, कहां पर, इकाई के स्थान पर, जैसे यहां पर दिखाई दिया, तो इसको सॉल्व नहीं करना था, ये भी नहीं करना था, सीधा छह लिखना था। और छह छिंग छत्तीस छिंग दो सौ सोलह, यानी कि इकाई के स्थान पर फिर क्या आएगा, छह। और ये भी नहीं करते, क्यों? क्योंकि छह की पावर तीन और छह की पावर कोई भी हो उसका इकाई का स्थान छह ही रहेगा। कितना रहेगा, छह ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। ठीक है, चलो एक सवाल पूछ रहा हूं, एक सवाल है बड़ा प्यारा और यूपीएससी में पूछा गया है। प्रथम 111 प्राकृतिक संख्याओं, प्राकृतिक संख्याओं के योग का, के योग का इकाई अंक, इकाई अंक क्या है? प्रथम 111 प्राकृतिक संख्याओं के योग का इकाई अंक क्या है? योग का इकाई अंक क्या है, बताइए, बोलिए। प्रथम 111 प्राकृतिक संख्याओं के इकाई अंकों के योग क्या है? निकाले। देखो बताए, 111, एक से शुरू होगा, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच dot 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 dot, कहां तक, 111 तक। कहां तक, 111 तक। अब मुझे इनके अंकों का योग चाहिए, तो पहले मैं योग निकाल लूं। पृथक, अ, स-, अ, प्रथम 111 प्राकृतिक संख्याओं के योग, पहले योग करें तो n into n plus one by two, याद है बताया था अभी, n into n plus one by two तो एन की जगह कितना आएगा? 111, 111 गुणा 112 बटे में कितना? 2, गुणा कर लो कितना आएगा? 56। अब 111 इंटू छप्पन, इनका योग, इनका गुणा करके कुछ भी आए इकाई के स्थान पर 6 आएगा। क्यों? 6 एकम 6। अब इनका गुणा करके जो भी आ रहा है वो इसका योग आ रहा है, और इसका योग जो भी आ रहा है उसमें कह रहा है योग का इकाई अंक, तो योग का इकाई अंक हमारे पास कितना है? 6। तो इसका आंसर क्या होगा? 6 होगा। कितना होगा इसका आंसर? 6 होगा। चलिए और आगे बढ़ाता हूं मैं, अब थोड़ा सा लेवल और इंक्रीज करके चलता हूं। 23 की पावर 529 मल्टीप्लाई बाई 74 की पावर 327 प्लस 427 की पावर 54 मल्टीप्लाई बाई 33 की पावर 111। मुझे इसका इकाई स्थान बताइए कि इसका इकाई स्थान क्या होगा, इसका इकाई स्थान क्या होगा। फिर इसके बाद एक लेवल पर और ले जाऊंगा मैं आप लोगों को, थोड़ा सा और बढ़ाऊंगा, तब तक आप ये निकाल के बताइए। टाइम दे रहा हूं इंगेज होने के लिए, जबरदस्ती नहीं है कि आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं और सर आप सॉल्व करेंगे तभी मैं सॉल्व करूंगा। भैया ये गलती मत करना। हो गया, हो गया, देखो निकाल के दिखाते हैं। चार से भाग करो, चार सत्ते अट्ठाईस, रिमाइंडर एक, तो तीन की पावर एक। चार से डिवाइड करो चौबीस, रिमाइंडर तीन, चार की पावर तीन। चार से भाग करो तेरह चौक बावन, रिमाइंडर दो, सात की पावर दो। अच्छा यहां गुणा था, यहां प्लस है, तो यहां बीच में प्लस ले लो और यहां गुणा है तीन। चार से भाग करो, चार दूनी आठ, बचेगा तीन, तो तीन की पावर तीन, ये हुआ तीन। चार को तीन, चार की पावर तीन होता है चौसठ का चार प्लस उनचास का नौ और तीन दे सत्ताईस का सात, बारह का दो, तिरसठ का तीन और तीन और दो जुड़कर कितना हुआ? पांच। तो इकाई का स्थान कितना आ रहा है इसका? पांच आ रहा है। कितना आ रहा है? पांच। समझ गए? इसमें एक लेवल और बढ़ता है, क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। <clears throat> सभी लोगों ने फैक्टोरियल के बारे में सुना होगा। फैक्टोरियल, जैसे मैंने लिखा पांच फैक्टोरियल, इसका मतलब हुआ एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच, मतलब एक से शुरुआत होगी और उसी नंबर तक जाएगा। मैंने लिखा सात फैक्टोरियल, तो इसका मतलब हुआ एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार गुणा पांच गुणा छह गुणा सात, ये हो गया सात। ठीक, मैंने कहीं पर लिखा नौ फैक्टोरियल, तो एक से लेकर कहां तक जाएगा? एक से लेकर नौ तक जाएगा। ठीक है ना, समझ गए बात को? चलो सवाल करते हैं फैक्टोरियल वाले। सत्ताईस की पावर पांच फैक्टोरियल, इसमें इकाई का स्थान बताओ क्या होगा? तो पांच फैक्टोरियल को कई लोग बोलेंगे सर ऐसे लिख लेते हैं ना, पांच फैक्टोरियल ही तो है, क्या फर्क पड़ता है, एक मल्टीप्लाई बाय दो मल्टीप्लाई बाय तीन मल्टीप्लाई बाय चार मल्टीप्लाई बाय पांच, पांच चौके बीस, तीस साठ, दूनी एक सौ बीस, एकम एक सौ बीस, कितना हो गया एक सौ बीस। तो सर हम इसको सत्ताईस की पावर एक सौ बीस लिख सकते हैं और फिर इसको भाई चार से भाग कर लेते हैं, रिमाइंडर आएगा जीरो और सात की पावर चार कर देंगे और सात की पावर चार होता है एक, रिमाइंडर हो जाएगा एक, वो सॉरी यूनिट प्लेस पर आ जाएगा एक। सही है, गलत नहीं है। लेकिन एग्जामिनर आपसे तेज क्यों है? क्योंकि वो हर आयाम पर सोच के चलता है। उसने क्वेश्चन ये लिखा ही नहीं, उसने पांच फैक्टोरियल लिखा ही नहीं, उसने लिख दिया उन्नीस फैक्टोरियल। क्या लिख दिया? मान लो उन्नीस फैक्टोरियल लिख दिया। उन्नीस फैक्टोरियल का मतलब ये हो गया कि आपको उन्नीस फैक्टोरियल में एक मल्टीप्लाई बाय दो मल्टीप्लाई बाय तीन मल्टीप्लाई बाय चार मल्टीप्लाई बाय पांच, कहां तक जाना है? उन्नीस तक जाना है मल्टीप्लाई करते हुए। इतना बड़ा मल्टीप्लाई कौन करेगा भैया? इतना बड़ा मल्टीप्लाई कौन करेगा? अब ये समस्या खड़ी हो गई, इतना बड़ा मल्टीप्लाई कौन करेगा? हम्म, नहीं कर पाओगे ना, इसीलिए ध्यान से देखना प्यारे बच्चों। एक फैक्टोरियल का मतलब एक, दो फैक्टोरियल का मतलब एक इंटू दो, वन मल्टीप्लाई बाय टू, तीन फैक्टोरियल का मतलब one multiply by two multiply by three, four factorial का मतलब one multiply by two multiply by three multiply by four, five factorial का मतलब हो गया फाइव फैक्टोरियल का मतलब हो गया one multiply by two multiply by three multiply by four multiply by five. छह फैक्टोरियल का मतलब हो गया one multiply by two multiply by three multiply by four multiply by five multiply by six. ठीक, ऐसे बहुत सारे हैं, इससे आगे चलते चले जाओ। चलो अब मैं चार से डिवाइड कर रहा हूं, इसको डिवाइड करूं, इसको डिवाइड करूं, बात एक ही है। चार से डिवाइड, एक डिवाइड नहीं होगा इसलिए रिमाइंडर एक। इसको चार से डिवाइड करूं, दो, दो डिवाइड नहीं होगा इसलिए रिमाइंडर एक, सॉरी दो। भैया दो को आप डिवाइड करो चार से, नहीं हो रहा तो रिमाइंडर यही बच जाएगा। ऐसे इसको करो, तीन दूनी छह, छह को भाग करोगे चार से, चार एकम चार बचेगा दो, रिमाइंडर दो आ जाएगा, सही है। चार तिया बारह दूनी चौबीस, चौबीस को जब चार से डिवाइड करोगे, चार छिंग चौबीस, रिमाइंडर कितना आएगा जीरो। इसको भाग करोगे 120 आ रहा था, 120 को चार से डिवाइड करोगे पूरा कट जाएगा, रिमाइंडर कितना आएगा जीरो। ऐसे इसको डिवाइड करोगे 720 आ रहा है मल्टीप्लाई करके, इस पूरे को मल्टीप्लाई करके 720 आ रहा है, चार से भाग करो रिमाइंडर कितना आएगा जीरो, रिमाइंडर कितना आएगा जीरो। अब मुझे एक बात बताओ, एक बहुत छोटी सी बात पूछ रहा हूं मैं आप लोगों से, बहुत ही सिंपल सी बात। मुझे एक बात बताओ, हम देख पा रहे हैं कि तीन फैक्टोरियल के बाद जितने भी फैक्टोरियल हैं उन सभी का रिमाइंडर जीरो जा रहा है। क्यों? कारण क्या है पता है? क्योंकि देखो जब आप इसको चार से भाग करोगे तो इसमें देखो चार है, चार से चार कट जाएगा, इसमें भाग करोगे चार कट जाएगा, रिमाइंडर फिर जीरो, इसको भाग करोगे चार कट जाएगा। अब आगे सभी में चार आएगा ही आएगा। जब सब में चार आएगा मतलब क्या हुआ कि इसके बाद जितने भी फैक्टोरियल आएंगे उन सभी को डिवाइड करना है और देखना ही नहीं है, क्योंकि सब में जीरो बनेगा। तो मैं यहां लिख देता हूं नोट करके, any factorial which is more than, which is more than 3 factorial when divided by, when divided by 4 always gives, always gives remainder 0, always gives remainder 0। कोई भी फैक्टोरियल जो तीन फैक्टोरियल से बड़ा होगा उसे जब चार से भाग करेंगे तो वो हमेशा रिमाइंडर क्या देगा, जीरो देगा। ऑलवेज क्या देगा, रिमाइंडर जीरो देगा। अगर वो रिमाइंडर जीरो देगा इसका मतलब आगे हम चेक ही नहीं करेंगे। जैसे यहां पर उन्नीस फैक्टोरियल है, इसमें चार हो गई क्योंकि एक दो तीन चार लिखोगे उन्नीस तक जाओगे, चार से चार कट जाएगा, रिमाइंडर आएगा जीरो। रिमाइंडर अगर जीरो आ गया इसका तो हम सीधा सात की पावर क्या करेंगे, चार करेंगे और हमारा आंसर कितना बन जाएगा, एक बन जाएगा। कितना बन जाएगा, एक। ये भी देखो पांच से चार से ऊपर, सॉरी तीन से ऊपर था, इसीलिए इसमें रिमाइंडर क्या आ रहा था, जीरो आ रहा था। बात समझ में आई? क्या बात समझ में आ गई यहां तक सभी को? तो ये हो गया आपका यूनिट डिजिट। यहां पर हम यूनिट डिजिट की समाप्ति की घोषणा कर लेते हैं। ठीक है, चलो एक सवाल अगर चाहो तो हम कर सकते हैं, अदरवाइज यूनिट डिजिट की समाप्ति की घोषणा कर लेते हैं। यूनिट डिजिट इतना ही है। चलो एक सवाल कर लो। नौ सौ तिहत्तर, अच्छे सवाल के साथ खत्म करते हैं। नौ सौ तिहत्तर दो सौ चौंतीस फैक्टोरियल गुणा दो सौ चौंतीस नौ सौ तिहत्तर फैक्टोरियल। चलिए बताइए, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके इनका यूनिट प्लेस बताना है कि इकाई के स्थान पर इनका कितना आएगा। हो गया? क्या करना, चेक ही नहीं करना। क्या नहीं करना, चेक ही नहीं करना इसको और इसको चेक ही नहीं करना हमको। चार से भाग करो, रिमाइंडर जीरो, रिमाइंडर जीरो यानी कि तीन की पावर चार और यहां पर चार की पावर तीन, तीन की पावर चार का मतलब कितना हो जाएगा, सत्ताईस दिया इक्यासी एक, चौसठ चौक दो सौ छप्पन का छह, कितना आएगा यूनिट प्लेस पर? छह आएगा। ठीक, इसको चेक करने की जरूरत है ही नहीं। चलो ये हो गया कंप्लीट। अब शुरुआत करते हैं हम इसके बाद ऑपरेशन on numbers पे अभी मुझे दो चीजें और सिखानी है, आज की क्लास में पूरा हो नहीं पाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, रिमाइंडर स्टार्ट करते हैं। सॉरी रिमाइंडर कह रहा हूं, डिविजिबिलिटी स्टार्ट कर लेते हैं। डिविजिबिलिटी के बारे में आपको थोड़ा सा सिखाते हैं। डिविजिबिलिटी जिसको हम विभाज्यता कहते हैं, विभाज्यता क्यों इंपॉर्टेंट है उसका कारण मैं आपको बताता हूं। तो डिविजिबिलिटी में यह है, एक तो डिवाइड हम जब करते हैं तो अंदर इसको बोलते हैं डिविडेंड, इसको बोलते हैं डिवाइजर, हिंदी में भी लिखूंगा, इसको बोलते हैं कोशेंट, और नीचे जो आता है उसको हम बोलते हैं रिमाइंडर। डिवाइजर का मतलब हुआ भाजक, इसका मतलब हुआ भाज्य, इसका मतलब हुआ भागफल, और इसका मतलब हुआ शेषफल। बचपन में सभी लोग डिवाइड करते थे और चेक करते थे कैसे कि dividend equals to, dividend equals to होता है divisor into quotient plus remainder, plus remainder. अगर डिवाइजर का क्वोशेंट में मल्टीप्लाई करके रिमाइंडर को जोड़ दिया जाए, हम इसका इसके साथ गुणा करते थे और इसमें जोड़ देते थे, तो जो आता था वो हमारा डिविडेंड कहलाता है। क्या कहलाता है? डिविडेंड, यानी कि भाज्य कहलाता है। क्लियर है, समझ गए बात सभी लोग? तो ये है। इसके अलावा डिविजिबिलिटी रूल भी है, वो आपको अगली क्लास में सिखाऊंगा, ठीक है। आज इतना ही रखते हैं। चलिए, thank you so much, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद। अगली क्लास कब? मंडे, ठीक है, thank you.